इस वीडियो में आप लोगों को देने वाला है कि बहुत ही शांदार घर का एक हाउस टूर यहां पे यूके अंदर यह घर है definitely इस घर से आप बहुत सारे डिजाइन्स होगाई है आप देख सकते हो कि भी किस तरह के different different designs यूके अंदर होते हैं क्या डिफिन तरह के रूम में क्या क्या तरह की चीज़ होती है अप लोग को यह वाली वीडियो और बहुत च्छी लवने वाली है क्योंकि आप लोग को काफी तरह की डिजाइन से और समझ में आएंगे कोई अपने घर में कोई डिजाइन यहां से देखे और उसे अच्छा और देन आ विल शोओ यू ओल दर रूम किचन बाथ रूम सब कुछ और चलो कंटिन्यू करते हैं इस हौस्टूड को यूके के अंदर यह है इसकी एंट्री तो एंट्री डोर यह है एंट्री हिहां से करते ही लेफ्ट साइड में इसके सीडिया है जो उपर जाती है रूम म और यहां राइट साइड में जाते ही, अगर मैं दिखा हूँ तो इनका लिविंग रूम है, तो अगर लिविंग रूम को, अगर आप देखोगे इसमें बहुत बड़ी एक विंडो दे रुखी है, कितना गुड साइज विंडो है, ठीक है, और उसके साथ-साथ जो इसका वो काफी जगह, फिर भी बच्ची वी है, तो यह डिजाइन है, मुझे यह टेबल बड़ अच्छा लगा, लेकिन यह इतना बड़ा टेबल डालने के बाद रूम में है, अगर बच्चे बच्चे हों छोटे, तो वो करने की जगह नहीं रहती, और इस तरफ यह टीवी है, और में है, और बहुत ही गुड साइज है, जो मुझे लगा, तो फाइव बेटरूम घर है, तो इसका मैं प्राइस जो है, वो भी बताऊंगा, आप लोग को, और जैसी हम डोर से एंटरी करी, जैसे मैंने बोला था, लेफ्ट साइड में उपर जीना है, जो रूम में जाता है, आगे जाएंगे, तो एक living room वो हो गया, उसके साथ साथ अब यह है, दूसरा वाला living room नहीं है, यह है dining hall, जिसमें खाना वाना खाने के लिए पूरी जगह है, तो इसमें 8 seat या 10 seat कह सकते हो, एक कुरसी यहाँ पर भी आ सकती है, और एक कुरसी वहाँ पर भी, तो 10 जैने बै इसको बार की तरह आप यूज कर सकते हो, पीछे की तरफ, और यह light जो है, जिसे कहते हैं, spike वाली light है, तो यह कुछ-कुछ ideas हैं, design है, जो आप लोग देख सकते हो, अब definitely अपने घर में भी अगर आपको use करने हो, online search कर सकते हो, use कर सकते हो, इन videos का यही फायदा होता है, कि यहां इस तरफ यह है, storage space, good size है, फिर से, ठीक है, इसके बार हम आते हैं, जो बहुत important part होता है, घर का, वो होती है, kitchen, लेकिन किचन में ले जाने से पहले, उस तरफ का area दिखाने से पहले, मैं आप लोग लेके चलता हूँ, उपर, rooms देख क्या आयता है, फिर kitchen दिखाता हू तो rooms करे carpet लगे हैं यहां पर, और यह जो entry पर wall paper है, यह बहुत ही चांदार है, entry करती है, जैसे यहां पर cd.o से हमने उपर आये, और यहां पर left side में entry, entry करते ही, यह पहला bedroom आ गया, तो bedroom good size है, यहां बड़ी almारी है, इसमें mirror लगे है, वहां खिड़की है, खिड़की है ज attached है, तो सिंक हो गया, टोइलेट हो गया और इस तरफ यह नहने के लिए, good size sour है, बहुत सही है यार, मुझे अच्छा लगा है, यह वाला room, कफी सही है, डिजाइन देखना किना अच्छा तरीके से करते ही है, पीछे wallpaper के साथ यह सीशे जो लगा रहे हैं, कितने सही लग रह और फिर उसके बाद हम जब आते हैं, यह दूसरा वाला room है, ओय होई, यह तो walk-in wardrobe है इस तरफ, यह पूरा अगर हम ऐसे गुसते हैं, तो उसके बाद यह पूरा room के अंदर एंट्रियो रहती है, वाउ, यह तो बहुत ही बड़ा room है भई, बहुत शामदार है तो, ठीक है, और प्लस, वो भी अच्छे लगे मुझे, और इसके अंदर भी toilet bathroom है, यह रहे, तो toilet है, यहाँ पे wash patient है, और यहाँ पे यह rail है, सिखाने के लिए तोलिये वगरा, गरम हैती है, और यहाँ पे यह shower के लिए पूरा bathroom है, good size shower है, इसमें भी पूरा बड़ा वाला shower है, और उसम सबसे बड़ा वाला master bedroom, जिसे कहते हैं, वो है, क्योंकि इसमें walk-in wardrobe भी है इधर, ठीक है, और इधर फिर यह जो toilet bathroom है, यह भी काफी बड़े है, लेकिन इनके जो main toilet bathroom है, वो कितना बड़ा है, वो देखने के लिए मैं भी excited हूँ, इस room से भाहर निकलते हैं, और continue करते हैं, बाकी के जो तीन room बच गए उनको देखें, इस तरफ चले गए, यह फिर दुबार से यहां पे क्या है, यह बोईलर वगएरा, जो मतलम हीटिंग घर में गरम पानी जो हो रहता है, हर कमरे में गरम करने के लिए हीटिंग जो लगी रहती है, उसके लिए यह boiler वगएरा, यह यह पूरा corridor सा है, तो इसके बाद इस तरफ toilet bathroom है, ठीक है, वहाँ पर रूम है, यहाँ पर इस रूम में जब घुसते हैं, तो यह तो office टाइप है, मतलम इतना बड़ा नहीं है, लेकिन well की अपकी table आजाएगी, यहाँ पे थोड़ा बात बेटने के लिए आगया, वह design से ल तो main toilet bathroom में ये shower है, पूरी shower unit सबकी बढ़ी है यहाँ ठीक है, वोसबेशन है, वोसबेशन का style बेट्स है, और प्लस यहाँ पे main shower में ये tubsa, जो है, इसमें आप आराम से लेट के धाओ, ये भी दे रखा है, ये सही है, वहाँ पे पीछे रखने के लिए जगए है, ये toilet seat ये सही है, गुड़ साइज है भी बस इसमें toilet bathroom attached नहीं है, ओन स्वीट नहीं है, लेकिन size वैसे good है, और ये देखना, पिछे design वेगए रहा, मतलब wallpaper वेगए रहा, design, bed sheet, cover, सब कुछ, इतना matching करके दिखाते हैं ये show homes में, कि बंदेगा देली कर जाए, कि अभी क्याभी ले में इसको, अगर इस तरफ से हम इसको देखें, किसना सरी लग रहा है, ये वाला तो हमें लगाना है, ये तो मैंने order कर रहा हुआ है, हमारे kitchen में लगाने के लिए, ये अच्छा है, और ये खिड़की देख लो इस तरफ भी है, मोसम बहुत अच्छ है आज, तो इसके बाद जब मैं अगर आपको ले की चलता हूँ, next वाले room में, तो next वाले room में, ये आगए हम, ये भी double bedroom है, ठीक है, double bed डलने के बाद ये अलमीरा, अगर ये इसको sliding वाले नहीं मनाते ना, इन wardrobe को, हर एक में मैं एक wardrobe खोल के दिखायता हूँ, ये देखो, सम में ऐसी है, ये wardrobe है, प पंके वगएरा नहीं है, अगर आप लोग देखो तो किसी भी room में, कोई भी पंके वगएरा, यहाँ, यूके में होती ही नहीं है, सिर्फ lights वगएरा, अलग अलग design है, इसमें अलग design है, ठीक है, उसके बाद ये heating है, हर जगे heating होगी, यहाँ पे भी है, वहाँ पे वोरी सा है, तो इसका light, सबके light के design देखना different है, इंटरस्टिंग है ना, और इसकी heating वहरी सामने है, और इस वाले का और देख लेते हैं, जब सबकी light देखी रहे हैं, तो एक बार फिर से, और इसका ऐसा है, जूम मर्जा बिलकुल, क्योंकि master bedroom है नहीं है, और इसकी heating एक ही एरी, औ और एक वोरी, दो है, क्योंकि यह रूम बहुत बड़ा है, तो यह है, यहाँ पर, लड़कियों के लिए, साथ सज्जा के लिए, dressing tables इसे बोलते है, वहाँ पर chair, मुझे नहीं लगता कि उस पर कोई बैठ है या कभी, बैठके कि बातरूम की safety थोड़ी ना करनी है, बातरू good size kitchen है, बहुत बड़ी kitchen है, यह kitchen में लाउंज है, बैठने के लिए, पूरी खिड़किये है, यहाँ पर भी, बड़ी, उस तरह भी खिड़किये है, kitchen से भी आप इस तरफ इस वाले लाउंज से लिए, आप garden की तरफ जा सकते हो, garden है पीछे, ठीक है, और उदर से भी garden की तर पानिवानी गिरेगा, बीच में नहीं होना चाहिए था, यहां पर घंदा दिखेगा, बीच में, सेंटर में, साइड में होता है, यहां आप लोग बता ना, कि आप लोग क्या समझते इस बारे में, मुझे तो यह लग रहा है, और बाकी इस तरफ यहां पर मैं खोल के दिखा हूँ आप लोगों को इस तरह की है इसमें तो कोई अलग से नहीं है शेल्फ है और यह होब है और पांच गैस है मुझे यह इरिया बहुत अच्छा लगा होगा अगर यह जो मैंने न्यू हाउस टूर दिया है तो अगर आप चाहते हो कि मैं इसी वीडियो ज़र बनाऊं तो make sure नीचे comment करें जो बता देना मैं और definitely बहुत सारे house tour दूँँगा आप लोगो UK घर दिखाऊंगा मेरा UK घर दिखाने का UK के house tour देने का यही एक inspiration यही एक UK घर दिखाने का मेरा एक यही मकसद है कि आप लोगो मैं अलग-अलग design दिखाऊंगा अगर आप लोग भी अपने घर में कर सकते हो तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई